हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका exam Guru online study YouTube channel में। आज इस वीडियो में हम जानेंगे मध्यकालीन भारत के दौरान स्वतंत्र प्रांतीय राज्यों में मेवाड़ का इतिहास। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो शुरू करते हैं वीडियो। अलाउद्दीन खिलजी ने तेरह सौ तीन ईस्वी में मेवाड़ के गुहिलौत राजवंश के शासक रतन सिंह को पराजित करके मेवाड़ को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया। सिसोदिया वंश के हम्मीर देव ने मोहम्मद तुगलक के समय मेवाड़ को स्वतंत्र करा दिया। ये सिसोदिया वंश गुहिलौत राजवंश का एक हिस्सा था। तेरह सौ अठहत्तर ईस्वी में हम्मीर देव के बाद उसका पुत्र अक्षित्र सिंह और चौदह सौ पाँच ईस्वी में उसका पुत्र लखा सिंह सिंहासन पर बैठा। लखा सिंह की मृत्यु के बाद अठारह सौ चौदह सौ अठारह में उसका पुत्र मोकल राजा हुआ। मोकल ने कविराज कहने वाले बानी विलास व योगेंद्र और माना फना और विशाल नामक प्रसिद्ध शिल्पकारों को अपने दरबार में आश्रय दिया। चौदह सौ इकतीस ईस्वी में उसकी मृत्यु के बाद राणा कुंभा सिंहासन पर बैठा। तो राजा राणा कुंभा राणा कुंभा ने चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में चित्तौड़ में एक विजय स्तंभ की स्थापना की। उसने चार नाटकों की रचना की और जयदेव कृत गीत गोविंद पर रसिक प्रिया नामक आलोचना भी लिखा। कुंभलगढ़ के नवीन नगर एक किलों का निर्माण इसने करवाया। चौदह सौ तैंतीस में इसकी हत्या इसके पुत्र उदय ने कर दी, पर विद्रोह होने के कारण इसका पुत्र ज़्यादा दिन तक शासक नहीं रह सका। उदय के बाद उसका छोटा भाई राजमल गद्दी पर बैठा। पंद्रह सौ नौ ईस्वी में उसकी मृत्यु के बाद उसका पुत्र राणा सांगा मेवाड़ की गद्दी पर बैठा। खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में राणा सांगा और बाबर के बीच हुआ, जिसमें बाबर विजय हुआ। मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ थी। जहांगीर ने मेवाड़ को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। तो दोस्तों, ये इतिहास था मेवाड़ का। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।